ओम शांति। 6 मई 2022 की साकार मुरली से होमवर्क। Aaj ki Murli se हम लक्ष्य लेंगे, निश्चय बुद्धि बन, कांटों से फूल बनने का पुरुषार्थ करना है और कर्मातीत अवस्था को प्राप्त करना है। इसके लिए आज हम रिफ्लेक्शन अपने अंदर करेंगे। मैं आत्मा कहाँ तक निश्चय बुद्धि बनी हूँ, चारों प्रकार का निश्चय मेरे अंदर कितना है, और दूसरा मैं माया जीत कहाँ तक बनी हूँ। इसके लिए आज हम अभ्यास करेंगे। व्यक्त देश व्यक्त शरीर में रहते अव्यक्त स्थिति से हर कर्म करेंगे तो कर्म करते और संबंध में आते हम बंधन मुक्त प्रभाव मुक्त रहेंगे। तो इसी तरह हम मायाजीत भी बनते जाएंगे और कांटों से फूल भी बनते जाएंगे। इसके लिए आज हम पुरुषार्थ करेंगे। निश्चय बुद्धि आत्मा कर्मातीत अवस्था को प्राप्त करने के लिए सदा ही अचल अडोल रहती है, मायाजीत रहती है। तो मायाजीत बनने के लिए आज हम सारा दिन ध्यान रखेंगे कि मैं आत्मा बाबा पर बलि चढ़ी हूँ, मेरा तन मन धन सब बाबा की अमानत है। तो इस तरह हर कर्म श्रेष्ठ होगा। जब हम स्वधर्म में टिक करके हर कर्म करेंगे तो माया का वार नहीं होगा, क्योंकि संगम पर बाबा स्वयं बैरिस्टर बन करके हमें माया से छुड़ाने आए हैं। दूसरा हम ये ध्यान रखेंगे अंगद का एग्जाम्पल, अंगद की तरह जैसे उसको राम पर निश्चय था, ऐसे जो भी कर्म करेंगे बाबा पर निश्चय रखकर और कल्प पहले वाली स्मृति रखकर कि मैं विजयी आत्मा हूँ, इस संकल्प से जो भी कर्म होगा तो निश्चय ही विजय होगी। दूसरा जो निश्चय बुद्धि आत्मा होती है वो नष्टो मोहा होती है। नष्टो मोहा होने के लिए ये स्मृति में रखना है कि मैं इस स्टेज पर एक्टर हूँ, इस ड्रामा में अब मेरा पार्ट पूरा हुआ, अब मुझे घर जाना है। जैसे ही घर की स्मृति आती है तो देह और देह के संबंधों से हम उपराम हो जाते हैं और देही अभिमानी बनना सहज हो जाता है। तो इस स्मृति से नष्टो मोहा रहेंगे। निश्चय बुद्धि आत्मा सदा ही नशे में रहती है और निश्चिंत रहती है। तो आज ये स्मृति रहें, रखेंगे, वाह रे मैं, क्योंकि अपने भाग्य को इमर्ज करेंगे।
<clears throat> स्वयं भगवान मुझे मिला है, मैं परमात्म पालना में पल रही हूँ। बाप द्वारा हमें वर्षा मिल रहा है, टीचर बनकर वो हमें पढ़ा रहा है, सतगुरु बनकर वो जीवन मुक्ति हमें दे रहे हैं, हमें भ्रष्टाचारी से श्रेष्ठाचारी बना रहे हैं, कांटों से फूल बना रहे हैं। इस निश्चय को भी स्मृति में रखने से हम मायाजीत बनते जाएंगे और हमारे कर्म श्रेष्ठ होते जाएंगे। तो धीरे धीरे हमारी कर्मातीत स्टेज बनती जाएगी। कर्मातीत स्टेज अर्थात करण करावन हार, इन कर्म इंद्रियों से कर्म करा रहा है, तो हम कर्म इंद्रियों से अधीन नहीं होंगे कर्म इंद्रियों के, और जो भी कर्म करेंगे उसकी हद की इच्छाएं नहीं रखेंगे। तो बाबा की निरंतर याद रहेगी और आत्मा संपूर्णता की ओर चले बढ़ती जाएगी, तो हम कर्मातीत स्टेज को पालेंगे। ओम शांति।